एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अति का भला न बोलना, अति की भली न चुप, जैसे अति का भला न बरसना और अति की भली न धूप। एक तरफ चाइना का ग्लोबल टाइम्स भारत के खिलाफ बड़ी-बड़ी बातें लिख रहा है और ये कह रहा है कि भारत का सपना पूरा नहीं होगा, आने वाली असफलताएं बेहद क्रूर होने वाली हैं। ग्लोबल साउथ का लीडर बनना चाहता है, प्रवक्ता बनना चाहता है, संभव नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ चाइना के हथियार तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। जो रिपोर्ट आ रहे हैं वो रिपोर्ट बता रही हैं कि डिफेंस मार्केट से लेकर डिफेंस हथियार तक चाइना के तबाह हो रहे हैं। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पैसा और सफलता दोनों कोई पचा ले इतना आसान नहीं होता है और यही चीज चाइना के साथ भी है। दोनों में से किसी भी चीज को पचा नहीं पा रहा है, अपच हो गया है। लेकिन ना ये मीडिया मुझे बेहद पसंद है, ग्लोबल टाइम्स। ये क्या करता है, ये ज़्यादातर वही बातें बोलता है जो जिनपिंग इनसे बुलवाते हैं। कहने का अर्थ ये है कि चाइना सीसीपी जो कहना चाहता है वो ग्लोबल टाइम्स के जरिए कहता है। तो ये मानकर चलिए कि ये बातें जो कह रहा है ये चाइना कह रहा है। और मुझे पसंद क्यों है? पसंद इसलिए है कि जब जब ये कुछ नानुकुर करता है, जब जब भारत के लिए निगेटिव बोलता है ना, वो सारी चीज़ें भारत के लिए बड़े ही पॉजिटिव तौर पर सामने आ जाती है। एक बार फिर से इसने ऐसा ही छापा है। वैसे आपको बता दें, चाइना की इस वक्त स्थिति ये है ना कि जी ट्वेंटी में क्या हो गया, कैसे हो गया, इन्हें समझ में नहीं आ रहा है। दुनिया कह रही है कि जी ट्वेंटी सफल हो गया, ये शिखर सम्मेलन गजब का रहा, लेकिन जॉइंट स्टेटमेंट जिस पर अड़ंगा लगना था वो सब कुछ ठीक ठाक हो गया। पर यहाँ पर अब ग्लोबल टाइम्स ये कह रहा है कि भारत ग्लोबल पावर बनने का सपना देख रहा है जो पूरा होना मुश्किल है। ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है, भारत ने आखिरकार जॉइंट डिक्लेरेशन पर सहमति बना लिया, जिसने उससे की शिखर सम्मेलन की शर्मिंदगी से उसे बचा लिया। उसने इस बात का भी जिक्र किया कि पहले की मीटिंग में कभी भी सहमति नहीं बनी थी, जो मतभेदों वाली दुनिया से निपटने के लिए एक भारत का संघर्ष दिखाती है। चीन ने कहा कि जो जॉइंट डिक्लेरेशन आया, इसने एक बार फिर साबित कर दिया कि जी ट्वेंटी जियोपॉलिटिकल और सुरक्षा से जुड़े मुद्दों को हल करने का मंच नहीं है। ग्लोबल टाइम्स ने आगे लिखा, इस शिखर सम्मेलन की कामयाबी दिखाती है कि पश्चिमी देश इसे हाईजैक नहीं कर सके। ये विकासशील देशों और ग्लोबल साउथ की ताकत को दिखाता है। और आपको बता दें, आम सहमति पर पहुंचने के लिए पश्चिमी देशों के राजनयिक यूक्रेन से जुड़े शब्द हटाने को तैयार हो गए, क्योंकि वो चाहते थे कि इस सम्मेलन को भारत की बड़ी सफलता के तौर पर देखा जाए। ग्लोबल टाइम्स ने अल जजीरा के एक रिपोर्ट के हवाले से कहा पश्चिमी देश चीन की बढ़ती ताकत से चिंतित है, वो भारत को उसके सामने बढ़ाना चाहते हैं। ग्लोबल टाइम्स ने आगे कहा कि भारत के नरेंद्र मोदी सरकार जी ट्वेंटी को आने वाले चुनाव में फायदे के तौर पर देख रही है। ग्लोबल टाइम्स का ये भी कहना है कि भारत अपने आप को ग्लोबल साउथ और पश्चिम के बीच एक ब्रिज की तरह देखता है। भारत के महाशक्ति बनने का सपना आदर्शवादी है, लेकिन जो सफलताएं हैं ना वो मिलने की नहीं, असफलताएं बेहद क्रूर है। जी ट्वेंटी में रूस की निंदा की मांग के लिए भारत के ऊपर पश्चिमी देशों ने दबाव शुरू किया। भारत रूस के साथ अपनी साझेदारी भी रखना चाहता है, साथ ही अमेरिका को खुश भी करना चाहता है। ग्लोबल साउथ का प्रवक्ता बनने की कोशिश में है। वैसे आपको बता दें, थोड़ा सा दिमाग अभी बैलेंस में नहीं है और केमिकल लोचा है लग रहा है। जो एडिटर साहब हैं जो ये लिख रहे हैं, इसी को तो सफल डिप्लोमेसी कहा जाता है। जब आप विभिन्न लोगों को जोड़ लेते हो, ये लिखना भूल गया ग्लोबल टाइम्स। हालांकि सबसे अच्छी बात पता है क्या है, इस ये बार बार याद दिलाता है, इसने फिर याद दिलाया अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को खाने का और ऊर्जा के संकट से निपटने पर ध्यान देना चाहिए, लेकिन कहाँ, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं दिख रहा है। भारत अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। यानी ग्लोबल टाइम्स का ये कहना था कि भारत ने राइस के एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया है, उस मामले में भारत की आलोचना करो, ये सारी चीजें क्यों कर रहे हो। अब अच्छी बात क्या है इसके साथ, इसने आज तक जो जो कहा है, जैसे इसने कहा कि भारत मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाहता है, ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन अब दुनिया यही कह रही है कि भारत मैन्युफैक्चरिंग हब बन रहा है। अब ये कह रहा है ग्लोबल साउथ का लीडर बनना चाहता है, ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन आप देखना ये भी होगा। इसलिए कहीं ना कहीं ये जो भी निगेटिव कहता है उसका ठीक उल्टा हो जाता है। अब सबसे पहले इसे अपने घर में जाकर देखना चाहिए। जो रिपोर्ट आ रही है वो रिपोर्ट बेहद खतरनाक है। और ये रिपोर्ट क्या कह रही है, रिपोर्ट ये कह रही है कि चाइना से सब कुछ छीन रहा है और बुरी तरीके से चाइना बर्बाद हो रहा है। रिपोर्ट किसकी है? रिपोर्ट है SIPRI की, और SIPRI एक जानी मानी संस्था है जो हथियारों को लेकर बड़ा ही अच्छा रिपोर्ट देती है। इन्होंने कहा कि देखो चाइना के जो धोखे हैं वो धोखे अब सब तक पहुंच गए हैं और सबने धीरे-धीरे चाइना के ऊपर फैसले लेने शुरू कर दिए हैं। चाइना का डिफेंस मार्केट कभी बहुत जोरदार हुआ करता था और चाइना ने करीब तिरपन देशों को हथियार सप्लाई किया है। आपको बता दें, एक समय था जब चाइना का मार्केट फ्रांस के, अमेरिका के मार्केट को टक्कर देने लगा था। पाकिस्तान हो बांग्लादेश हो, अफ्रीका हो, म्यांमार हो, इन सारे देशों में चाइना का राज हो रहा था। स्क्रीन पर आप ये कटिंग देख सकते हैं जिसमें इन बातों को कहा गया। लेकिन हुआ क्या, हर जगह से कुछ न कुछ गड़बड़ आने लगी। चाइना के द्वारा बनाए गए हथियार न सिर्फ टेक्नोलॉजी में कमतर थे, बल्कि ये बिना टेस्ट किए, बिना परीक्षण किए ये दे देते थे। म्यांमार ने कहा कि इनका रडार खराब है, हमने जो चाइनीज जेट खरीदा उसमें टेक्निकल इशू है। म्यांमार ने ग्राउंडेड कर दिया ज़्यादातर चाइनीज चाइनीज जेट को और इसने हाई प्राइस पे किया था। और आपको बता दें, अभी भी सिर्फ चार साल हुए हैं डिलीवरी को और बार-बार मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है और इसी वजह से इन्होंने अब सुखोई की तरफ ध्यान देना शुरू कर दिया। नाइजीरिया ने खरीदा नौ में से सात Chengdu F seven fighter jet. इसका हाल ये है कि ये मेंटेनेंस इशू में है। आपको बता दें, सिर्फ इतना ही नहीं, F two two P frigates खरीदा गया जिसमें बहुत सारे प्रॉब्लम है। अब ये मान रहे हैं कि यहाँ पर इतना ज़्यादा गड़बड़ है कि यहाँ धीरे-धीरे गिरावट आ रही है। ग्लोबल मार्केट का शेयर चाइना का सिमट रहा है, पाँच दशमलव छः प्रतिशत से पाँच दशमलव दो प्रतिशत रह रहा है और कहा जा रहा है, सच मानिए ये चाइना के बुरे दिन की शुरुआत है। जल्द ही चाइना के हथियार बिकने बंद हो जाएंगे। खैर, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। इसका मतलब ये है कि चाइना के लिए हर रास्ते अब बंद हो रहे हैं। कहते हैं काठ की हांडी बार-बार नहीं चढ़ा करती है और ऐसा ही चाइना के साथ हो रहा है। और ये एक सेक्टर नहीं है, हर सेक्टर में करीब-करीब ऐसे ही हालात हैं। खैर, आपको क्या लगता है, क्या चाइना ने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी खुद मारी है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।